बिस्मिल्लाहिराम अने रहें असलाम लाइकूम आज हम बना रहे हैं तूरी की सब्दी जो के तीन किलो थी शील के इनको काट लिया है एक छोटा चमत लैसन खलता सफ्राई करेंगे एक छोटा जमत तुछाए जीरा और दो मीडियम से इसके कटे हुए टमाटर नमक आधा चमत पूरा साओ डाल देते हैं हल्दे आधा चमत बीजों वाला मसाला एक भर हुआ चमत अद्रक तोड़र आधा चमत कुछी वी धन्या एक भर हुआ चमत अब इन समसालों को अच्छे से तीन से चार नट के लिए भून लेंगे तो मसाला अच्छे से हमने बूं लिए अब इसमें सबजी लागने लगे आपने पानी बिलुकुल नहीं दालना अब इसको मीडियम आच के तक्रीबन 20-25 मिनट के लिए ढाप के छोड़ दें 20 मिनट हो गया है लेकिन इनका पानी अधिता खुश्क नहीं हुआ मजीद इसको 10-15 मिनट और लगेंगे और यहीं पानाम इसमें चिकन पोलर वगारा डालनेंगे आधा टी स्पून चिकन पोलर और एक टी स्पून काली मिर्च पोलर अच्छे से मिक्स कार लेंगे काट लगाके तीन से चार सबस मिर्चे अडाल जेंगे और माईवील ढाव म महाँ पोलिब लगेंगे काट हम यूवार्यों प्रराह पोलिपना तो पान्गें तक रीदन खुश्ट हो गया है एक बरिसा इसका प्याज जो के पहले प्राई करके रखा हुआ था डाल देंगे इसमें स्वाइब शुटकेस में पुबीना, मेर्थी और सोखी धन्याग ये घर में खुश्ट करके मैंने रखिविया तीनों तीजे मिक्स करके दो से तीन चुटकी गर्ण मसाला तिस्ता हुआ एक छोटा थी स्पून के बराबर सिरका बस इसको एक से दो मिनट तक प्राई करेंगे तो सूरी यहां त्यार हो जाएंगी तो तूरी की सबजी हमारे त्यार हो गई यह देखें आयर निकलाए है और अच्छे से फून भी लिया आ तो सबजी हमारे तियार है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, क्यार करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें थोरह सा आप दिल खोल के मेरी वीडियो को लाइक और शेयर का दिया करें जाओं में याद रखें, अल्लाहाफेश और संग सब्सक्राइब करें प्राइब क्या दिया करें